तो आशा करता हूं कि आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी तो आज हम आपको एक डैमो दिखाने वाले हैं जो की हमारा एप है Bluetooth चार्जिंग सर्कुट का ठीक है तो उसी के बारे में हम आपको डैमो दिखाने वाले हैं तो इस डैमो का फाइदा यह है कि हम घर बैठे चार्जिंग स्टेशन या चार्जिंग सॉकेट को मुबाइल फोन से कनेक्ट करके कैसे हम उसको अपरेट करते हैं तो यह सब चीज आपको डैमो में देखेगी तो चलिए हमें स्टार्ट करते हैं तो आप लोग देख सकते हैं कि यह हमारा एक Bluetooth चार्जिंग सिस्टम है यह इसको कनेक्ट करेंगे हम जैसे हम कनेक्ट करेंगे तो चार्जर पर लाइट शो हो जाएगी और यहां देखिए यहां आपका क्लैम मिटर में कोई भी लोड शो नहीं हो रहा है अब हम इसको इसको पावर सप्लाई से लगाते हैं जैसे हम पावर सप्लाई से लगाएंगे तो भी इसमें लोड शोनी होगा क्योंकि हम इसको कंत्रूल करें अपने एम से जैसे हम से इसको नुटकर लेदें ₹ तो देखुए सफें Diameter वह सिंफ टेखेंगे कि यहां पर बरोड है कलें मिटर पे लूड है वो 10 एंपिर का चार्जर है तो 15 एंपेर का लोड इस फे धीरे-धीरे करके शो हो जाएगा तो ये हमने स्थार्ट कर दिया फंदरा मिन बाद ये आपका 15 सेकिंड बाद ये आपका चालू हो जाएगा 30 सेकिंड बाद तो जैसी 30 सेकिंड complete होगा यहांपे तो यहांपे आपका charger की light जल जाएगी और clam meter पे show हो जाएगा तो पित जिसकते हैं 6 5 जैसी यह 0 होगा और भी यहांपे आपका load start हो जाएगा तो यहांपे charger की light on हो गये ठीक है जैसी charger की light on हुई यह charging लिंक करने लग गया अब यहाँ पर आप clamp meter पे देखिये कि दीरे दीरे MPR बढ़ रहा है तो ये 15 debenपेर चार्जर है तो 15 एंपेर तक ये पर č Спальная ओप Byट जाएगा ठीक है 15 एंपेर तक ये लोड जाएगा जितने भी गंटे की हमने इसको charging show करनी है हम इस पर timer set कर देंगे और timer से जैसे हम set करेंगे तो उतना timer के बाद यह charging अपनी stop कर देगा तो इसका एक फाइदा यह है कि हम इसको charging station पर जितने भी गंटे की हम इस पर charging time डालेंगे automatically उतना ही गंटे बाद यह इसको stop कर देगा तो हम इसको forcefully भी stop कर सकते है ठीक है तो एप से हम इसको forcefully इसको stop किया तो यह stop हो गया देखिए आप यहाँ पर load zero हो गया और यहाँ पर supply on है तो यह light भी off हो गये ठीक है तो guys आप लोगे ने देखा कि कैसे हमने यह एक module बनाया charging module ठीक है और इसको हम mobile app से control करें तो guys आप लोगे ने देखा कि demo कैसा था हमने कैसे हमने charging charger को अपने mobile app से control किया तो आपने वीडियो में देखागी हम आपको कमेंट करके जरूर बताइए आपको बनाया